डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का सोशल साइंस बुक है और इस चैप्टर का चैप्टर 2 ये ज्योग्राफी का चैप्टर है और इसका मैं आप लोगों को शॉर्ट क्वेश्चन आंसर दे चुका हूँ। तो आज मैं यहाँ पे इसका लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है, मैं उसको सॉल्व कर देता हूँ। इसमें जितने भी बाकी क्वेश्चन हैं उसको मैं सॉल्व कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले ये है, इसमें शॉर्ट क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, इसका ज़्यादा लंबा आंसर नहीं होगा, एक दो लाइन का आंसर होगा। और इसमें लॉन्ग क्वेश्चन आंसर ये बाकी है और इसके नीचे पजल दिया हुआ है। इंग्लिश बुक में, इंग्लिश वर्जन का जो बुक है उसमें पजल दिया हुआ है, लेकिन इस तरह का हिंदी बुक में नहीं दिया हुआ है, उसमें डायरेक्ट भरने के लिए दिया हुआ है। तो मैं उसको भी कंप्लीट करवा देता हूँ। तो सबसे पहले क्वेश्चन हम लोगों को क्या दिया हुआ है, यहाँ पे शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में दिया हुआ है, name the imaginary line that divides the earth into two halves horizontally. उस लाइन का नाम बतलाना है जो हमारे पृथ्वी को हॉरिजॉन्टली दो भागों में बांटता है। तो देखते हैं इसका आंसर। यहाँ पे है चैप्टर 2 का ये आंसर दिया हुआ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का। तो यहाँ इंग्लिश और हिंदी दोनों वर्जन में दिया हुआ है। The equator is an imaginary line which divides the earth into two equal halves. तो यहाँ पे हिंदी वर्जन में दिया हुआ भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा एक काल्पनिक रेखा है जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many meridians of longitude are there in the globe. तो ग्लोब में कितने लॉन्गिट्यूड माने गए हैं, ये खींचे नहीं गए हैं, माने गए हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर है, there are 360 meridians of longitude in the globe. Globe पर 360 देशांतर रेखाएं खींची गई है। तो खींची गई है या मानी गई है, तो बुक में इस तरह से दिया हुआ है, इस तरह से हम ऐसा भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे है what is the GMT. GMT किसे कहते हैं, तो आइए देखते हैं इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर यह है, the time at the prime meridian is called the GMT, जिसको ग्रीनविच मीन टाइम कहा जाता है, which is the standard time all over the world. तो यहाँ पे इसका हिंदी आंसर दिया हुआ है, प्रमुख याम्योत्तर रेखा पर ज्ञात समय को ग्रीनविच माध्य समय, जिसको जीएमटी कहा जाता है, जिसे पूरे विश्व का मानक समय माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 4, state the extent of the torrid zone. मतलब टोरिड जोन कहाँ तक फैला हुआ है इसके बारे में बतलाने के लिए कह रहा है। ये है क्वेश्चन नंबर 4 का answer, the torrid zone extend between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. तो इसका हिंदी में आंसर है, उष्ण कटिबंध भूमध्य रेखा के दोनों ओर कर्क रेखा व मकर रेखा तक विस्तृत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 यहाँ पे है और यहाँ पे क्या पूछ रहा है, how many time zones are there in the world. पूरी दुनिया में कितने टाइम जोन्स बनाए गए हैं, कितने टाइम जोन्स हैं। तो इसका आंसर देखते हैं। यहाँ पे है इसका answer, there are 24 time zones in the world. विश्व को 24 समय जोनों में विभाजित किया गया है, मतलब पूरी दुनिया में 24 टाइम जोन्स हैं, उन्हीं का यूज होता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन देखते हैं।
How are longitudes important to us? हमारे लिए देशांतर कितने महत्वपूर्ण हैं? आइए इसका आंसर देखते हैं। ये है इसका answer, longitudes are important to us in many ways. Longitudes help us to calculate the local time of a place. Longitudes and latitudes together help to locate a particular place. On a given longitude the local time remains the same. तो यहाँ पे इसका हिंदी वर्जन में इसका आंसर है, देशांतर रेखाएँ हमारे लिए कई प्रकार से महत्वपूर्ण हैं। देशांतर रेखाओं से किसी स्थान के स्थानीय समय, समय का पता लगाया जा सकता है। देशांतर व अक्षांश रेखाओं के परस्पर सहयोग से किसी स्थान को आसानी से ढूंढा जा सकता है। किसी भी एक देशांतर पर स्थित सभी स्थानों का स्थानीय समय समान रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पे क्या पूछ रहा है, state the differences between local time and standard time. यहाँ पे स्थानीय समय और मानक समय में अंतर बतलाने के लिए कहा जा रहा है। ये है क्वेश्चन नंबर 2 का answer, there are differences between local time and standard time. तो लोकल टाइम का प्रॉपर्टीज इधर दिया हुआ है और स्टैंडर्ड टाइम का प्रॉपर्टीज इधर दिया हुआ है। Local time of a place is time of its meridian. Standard time is the time of central meridian of an area. Each place has its own local time. All places have a uniform time. और इसके आगे थर्ड पॉइंट दिया हुआ है, when it is noon the local time is 12 o'clock. It is no relation with moon और हाइट ऑफ द सन। और ये है उसका हिंदी वर्जन आंसर, उसी को हिंदी में दिया हुआ है। स्थानीय समय और मानक समय के बीच अंतर है। स्थानीय समय, मानक समय। किसी स्थान का स्थानीय समय उसकी मध्याह्न रेखा का समय होता है। मानक समय किसी क्षेत्र के मध्य मध्याह्न रेखा का समय होता है। प्रत्येक स्थान का अपना स्थानीय समय होता है। सभी स्थानों का समय समान होता है। जब दोपहर होती है तो स्थानीय समय 12 बजे होता है। इसका चंद्रमा या सूर्य की ऊंचाई से कोई संबंध नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Why is standard time necessary for India? मानक समय हिंदुस्तान के लिए क्यों आवश्यक है? Standard time is very necessary for India because India is very big country. There are many longitudes passing through our country. The local time every different place will be different and this can cause great confusion. To solve this problem, we have selected a central meridian to maintain the one standard time in all parts of India. तो इसी को हिंदी वर्जन में दिया हुआ है। भारत के लिए मानक समय बहुत ही आवश्यक है क्योंकि भारत बहुत बड़ा देश है। हमारे देश से होकर कई देशांतर रेखाएं गुजरती है। स्थानीय समय हर अलग जगह में अलग होगी और इससे बहुत भ्रम हो सकता है। इस समस्या को हल करने के लिए हमने एक केंद्रीय मध्याह्न रेखा का चयन किया जो भारत के सभी हिस्सों में एक ही मानक समय बनाए रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 4, describe the different heat zones on the earth.
पृथ्वी के अलग-अलग ताप क्षेत्रों के बारे में बतलाने के लिए कहा गया है यहाँ पे। ये है क्वेश्चन नंबर 4 का answer. The earth is divided into 3 heat zones, they are torrid zone. Torrid zone को फर्स्ट में एक्सप्लेन किया गया है। It extends between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. It receives maximum heat and it is hottest zone. Temperate zone, it extends from the Tropic of Cancer to Arctic Circle in the north and from the Tropic of Capricorn to the Antarctic Circle in the south. It is neither too hot nor too cold. और थर्ड में यहाँ पे दिया गया है the freeze zone. It extends from the Arctic Circle to the North Pole and from the Antarctic Circle to the South Pole. It is the coldest area of the earth. और इसी को हिंदी वर्सन में यहाँ पे दिया हुआ है। पृथ्वी को मुख्य 3 ताप कटिबंधों में विभाजित किया गया है। इनके नाम है उष्ण कटिबंध, शीतोष्ण, समशीतोष्ण कटिबंध और शीत कटिबंध। फिर इसको एक्सप्लेन किया गया है यहाँ पे तीनों को। उष्ण कटिबंध, यह कटिबंध कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच फैला हुआ है। यह भाग सूर्य की सर्वाधिक ऊष्मा प्राप्त करती है। यह सर्वाधिक तप्त क्षेत्र है, मतलब सबसे ज़्यादा गर्म क्षेत्र है। समशीतोष्ण कटिबंध, यह क्षेत्र उत्तर में कर्क रेखा से आर्कटिक वृत्त तक तथा दक्षिण में मकर रेखा से अंटार्कटिक वृत्त तक फैला हुआ है। यह क्षेत्र ना अधिक गर्म है और ना अधिक ठंडा। शीत कटिबंध, यह क्षेत्र आर्कटिक वृत्त से उत्तरी ध्रुव तक और अंटार्कटिक वृत्त से दक्षिणी ध्रुव तक फैला हुआ है। यह पृथ्वी का सर्वाधिक ठंडा क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन और इसका last question, question number 5, briefly describe the important latitudes of the earth. तो संक्षिप्त रूप में लेटीट्यूड, जितने भी महत्वपूर्ण लेटीट्यूड है उसका वर्णन करने के लिए कहा गया है। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर यहाँ पे दिया हुआ है the important latitudes of the earth. The equator, first में इक्वेटर दिया हुआ है। It is an imaginary line on the earth surface divided the earth into two equal halves. The Tropic of Cancer, it is an important latitude in the northern hemisphere at 23.5 degree north. It is the longest line of latitude. The Tropic of Capricorn, it is an important latitude in the southern hemisphere at 23.5 degree south. The Arctic Circle, it lies at 66.5 degree north of the equator. The Antarctic Circle, it lies at 66.5 degree south of the equator. यहाँ पे सिंगल द लिखना है, यहाँ डबल लिखा गया है, इसको मैं ठीक करके दे देता हूँ आप लोगों को। उसके बाद यहाँ पे हिंदी वर्सन आंसर उसी का दिया हुआ है। पृथ्वी के महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा, यह पृथ्वी का भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा यह पृथ्वी पर एक काल्पनिक रेखा है जो पृथ्वी को दो बराबर हिस्सों में विभाजित करती है। कर्क रेखा यह उत्तरी गोलार्ध में भूमध्य रेखा से साढ़े तेईस डिग्री की कोणीय दूरी पर स्थित है। यह सबसे लंबी अक्षांश रेखा है। मकर रेखा यह दक्षिणी गोलार्ध में भूमध्य रेखा से साढ़े तेईस डिग्री की कोणीय दूरी पर स्थित है। आर्कटिक वृत्त यह भूमध्य रेखा से साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर कोणीय दूरी पर स्थित है। अंटार्कटिक वृत्त यह भूमध्य रेखा से साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण कोणीय दूरी पर स्थित है। तो यहाँ पे पजल जो दिया हुआ है उसका मैं हिंदी वर्सन का पेज निकाल के उस पर मैं उसका आंसर कर देता हूँ। ये है हिंदी वर्जन का बुक जो दिया हुआ है, इस तरह का क्वेश्चन उसमें दिया हुआ है खाली जगह भरने के लिए। तो यहाँ पे शब्द पहले लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे शब्द पहले उस तरह से वर्ग बनाकर नहीं दिया हुआ है। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, भारत के मध्य से गुजरने वाली काल्पनिक अक्षांश रेखा। तो यहाँ पे ऑलरेडी भरा हुआ है कर्क रेखा और ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा। तो इस यहाँ पे लिखा हुआ आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। उसके बाद कर्क रेखा और आर्कटिक रेखा के मध्य का ताप कटिबंध, इसका आंसर हो जाएगा समशीतोष्ण कटिबंध। वह देश जिसमें सबसे अधिक समय क्षेत्र है, तो इसका आंसर है रूस, 11 टाइम है उस वहाँ पे। उसके बाद चयनित देशांतर का स्थानीय समय, इसका आंसर हो जाएगा मानक समय, जिसको हम लोग चुन कर रखते हैं एक देशांतर लाइन को। उसके बाद 0 डिग्री देशांतर, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रमुख याम्योत्तर रेखा, जिसको ग्रीनविच कहा जाता है। वह काल्पनिक रेखा जो स्थानीय समय की गणना में मदद करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा देशांतर, देशांतर रेखा। तो इसका सभी का आंसर आपको स्क्रीन पे मिल गया होगा। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो हेल्पफुल होता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट चैप्टर के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।